गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से CCC practice class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, डेली शाम को 8 बजे आप हमारी इस CCC practice class को ज्वाइन कर सकते हैं। एक और क्लास हमारी चलती है सुबह 8 बजे CCC revision class. तो आप सभी इन दोनों क्लासेस को ज्वाइन करते रहिए, इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं। और इसके साथ साथ अगर आपने अभी तक सिलेबस नहीं कंप्लीट किया है तो आप अपने एग्जाम से पहले सिलेबस ज़रूर कंप्लीट कीजिएगा। अगर आप एक बार में CCC exam qualify करना चाहते हैं तो सिलेबस कंप्लीट करना मस्ट है। और अगर आप हमें हमारे GyanXp mobile app को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज़ डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ से आप CCC का पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप ओ लेवल करना चाहते हैं घर बैठे तो यहाँ पे ओ लेवल की कोर्सेज भी अवेलेबल करा दिए गए। इसके साथ साथ हमने यहाँ पे CCC 2022 mega test launch किया हुआ है जो कि बिल्कुल फ्री है। इसमें टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे। तो आप में से जिन लोगों ने अभी तक मेगा टेस्ट फॉलो नहीं किया है तो आप इसको ज़रूर दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। चलिए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। आज भी काफ़ी यूनिक क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं, तो आप इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखिए। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में डुप्लीकेट आकृतियों की शॉर्टकट कुंजी कौन सी है? अगर आपने Libre Office Writer, Calc, Impress में कोई भी शेप इंसर्ट किया है तो आप इसका डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करना चाहते हैं तो आप इनमें से कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार CCC exam में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, Shift plus F3 shortcut key का इस्तेमाल करके आप डुप्लीकेट आकृति बना सकते हैं। मीन्स जो भी शेप आपने इंसर्ट किया उसको डुप्लीकेट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फॉर्म में नमूना पाठ, जिसको बोलते हैं सैंपल टेक्स्ट, संवाद के किस में प्रदर्शित होता है, किस फॉर्म में या किस पार्टिकुलर सेक्शन में प्रदर्शित या डिस्प्ले होता है? तो आपने जब कोई फॉर्म अप्लाई किया होगा तो देखा होगा वहाँ पे एक सैंपल टेक्स्ट लिखा रहता है। जैसे यहाँ पे नेम या ईमेल आईडी है तो उसका एक फॉर्मेट लिखा रहता है टेक्स्ट बॉक्स में। कहाँ पे होता है ये? मिडल में होता है। तो ऑप्शन बी देखिए यहाँ पे लिखा गया है मध्य भाग। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, मिडिल पार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आप दैनिक आधार पर परियोजनाओं की प्रगति को ट्रैक करना चाहते हैं, आपको किस प्रकार के चार्ट का उपयोग करना चाहिए? तो लिब्रे ऑफिस कैल्क में कई अलग अलग तरह के चार्ट होते हैं, जैसे पाई चार्ट, लाइन चार्ट, इस तरह के कई सारे चार्ट हैं। टोटल 10 चार्ट्स होते हैं। इसमें पूछा भी जाता है CCC exam में लिब्रे ऑफिस कैल्क में कितने प्रकार के चार्ट होते हैं, तो 10 अलग अलग तरह के चार्ट होते हैं। अब अगर आप डेली बेसिस पे किसी परियोजना या प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस रिपोर्ट बनाना चाहते हैं, उसमें आप चार्ट के थ्रू से दर्शाना चाहते हैं या डिस्प्ले करना चाहते हैं, तो आप इनमें से कौन सा चार्ट इस्तेमाल करेंगे?
तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, लाइन चार्ट का आप इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे देखिए बाय मिस्टेक इंग्लिश में थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे लाइन चार्ट होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, लाइन चार्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिब्रे ऑफिस कैल्क में निम्नलिखित में से कौन वैध संख्या प्रारूप नहीं है? जब आप लिब्रे ऑफिस कैल्क में किसी सेल में डेटा इंसर्ट करते हैं तो यहाँ पे डेटा इंसर्ट करने के कई अलग अलग फॉर्मेट होते हैं। मान लीजिए आपको इस सेल में कोई डेटा इंसर्ट करना है, आप इसमें डेट फॉर्मेट में भी डाल सकते हैं, करेंसी फॉर्मेट में डाल सकते हैं या फिर परसेंट फॉर्मेट में डाल सकते हैं। तो इस तरह के मल्टीपल फॉर्मेट्स होते हैं। इनमें से कौन सा वैध प्रारूप नहीं है, फॉर्मेट नहीं है? जी हाँ, बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कैलकुलेटर। ये वैध संख्या या वैध संख्या फॉर्मेट या प्रारूप नहीं है। और अगला क्वेश्चन है, society for world wide interbank financial telecommunication का संक्षिप्त रूप, शॉर्ट फॉर्म क्या है? ये क्वेश्चन दो तरह से पूछा जाता है, कई बार शॉर्ट फॉर्म दिया जाता है उसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, और इस बार यहाँ पे इसका फुल फॉर्म दिया गया, शॉर्ट फॉर्म पूछा गया। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा स्विफ्ट। स्विफ्ट कोड होता है अगर आप इंडिया से बाहर किसी बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हैं या फिर इंडिया से बाहर अपने बैंक अकाउंट में कहीं से भी किसी दूसरी कंट्री से पैसे मंगाना चाहते हैं तो उस केस में आपको स्विफ्ट कोड की रिक्वायरमेंट होती है। और स्विफ्ट कोड का फुल फॉर्म क्या होता है? Society for world wide interbank financial telecommunication. याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, यदि आपको प्रस्तुति मीन्स प्रेजेंटेशन में सभी स्लाइड्स समान दिखाना है तो आपको निम्नलिखित में से किसका उपयोग करना चाहिए? और आप में से जिन लोगों ने अभी तक सिलेबस नहीं कंप्लीट किया है, आप सभी हमारे GyanXp mobile app के माध्यम से CCC का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको complete syllabus, video lectures, model papers, e book, practice set, ये सारी चीज़ें एक साथ पैकेज के फॉर्म में मिलेंगी। तो यहाँ से आप अपनी CCC की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। ओके, तो अगर आप किसी प्रेजेंटेशन में एक सिमिलर लुक देना चाहते हैं तो इसके लिए आप किसका इस्तेमाल करेंगे? आप डिज़ाइन टेम्पलेट का इस्तेमाल करते हैं। Slide design template means option D right answer हो जाएगा। एक प्रस्तुति मींस प्रेजेंटेशन डिज़ाइन टेम्पलेट का इस्तेमाल करेंगे अगर आप अपनी प्रेजेंटेशन में एक सिमिलर लुक देना चाहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे एन्क्रिप्शन के माध्यम से निजी संचार कहा जा सकता है? और इस तरह के सभी क्वेश्चंस हम अपनी वेबसाइट gyanxp.com पे भी अपलोड करते हैं। जो मॉडल पेपर्स या मॉक टेस्ट वहाँ पे अवेलेबल हैं, इसी तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे। तो जब भी आपके पास फ्री टाइम होता है वहाँ से भी आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए।
Crypto messaging means option A right answer होगा क्रिप्टो मैसेजिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन सी नई स्लाइड का एक प्रकार नहीं है? अगर आप अपनी प्रेजेंटेशन में कोई स्लाइड इंसर्ट करते हैं तो उसमें कई टाइप्स होते हैं, इनमें से कौन सा स्लाइड का प्रकार या टाइप नहीं है? Which is not a type of new slide? Comparison, to content, handouts या फिर ब्लैंक। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा टू कंटेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा कंप्यूटर का मूल कार्य नहीं है? कौन सा कंप्यूटर का मूल कार्य नहीं है? जल्दी से बताइए। कॉपी टेक्स्ट, इनपुट स्वीकार करना या फिर accept input, process data, store data. तो कंप्यूटर इनपुट भी एक्सेप्ट करता है, डेटा को भी प्रोसेस करता है और डेटा को स्टोर भी कर सकता है। तो कॉपी टेक्स्ट ये कंप्यूटर का मूल कार्य नहीं है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा कॉपी टेक्स्ट। अगला क्वेश्चन है, ई टॉल रखता है। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, हाल ही के CCC exam में इस क्वेश्चन को पूछा गया और कई बार पूछा गया है, अलग अलग शिफ्ट में ये क्वेश्चन कई बार देखने को मिला है। तो ई टॉल क्या है इस बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इस पे बेस्ड और भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, पूछे जा सकते हैं। तो ई टॉल गवर्नमेंट का एक प्लेटफॉर्म है जहां पे स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी सर्विसेज होती हैं, ऑनलाइन सर्विसेज, कौन सी सर्विस का कितना इस्तेमाल हुआ उसका पूरा रिकॉर्ड रखा जाता है। मीन्स कितने ऑनलाइन आधार अप्लाई हुए, कितने आधार कार्ड अपडेट हुए, कितने लोगों ने पैन कार्ड अप्लाई किया, कितने लोगों ने ऑनलाइन ITR file किया। तो इस तरह के जो रिकॉर्ड्स होते हैं उनको मेंटेन किया जाता है और आप ई टॉल प्लेटफॉर्म के माध्यम से इनको ट्रैक कर सकते हैं, देख सकते हैं कितने ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, मींस इस तरह की कितनी एक्टिविटीज़ हो रही हैं जिसमें लोग पार्टिसिपेट करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, केंद्रीय और राज्य सरकार स्तर की परियोजनाओं का ई लेन देन डेटा, जिसको ई टॉल कहा जाता है। ई टॉल नाम से एक प्लेटफॉर्म भी, आप चाहें तो इंटरनेट पे गूगल पे सर्च कीजिएगा, ई टॉल एक वेबसाइट है, यहाँ से आप ये सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी अपने नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन को बदलती है ताकि दो के बजाय केवल एक राउटर इंटरनेट तक पहुंच सके। सबसे बड़ा प्रभाव नेटवर्क के किस हिस्से पर होगा, किस पर पड़ेगा? अगर कोई कंपनी दो राउटर्स का इस्तेमाल कर रही थी इंटरनेट से जुड़ने के लिए, उसके जगह पे अगर एक नेटवर्क एक राउटर का इस्तेमाल करती है तो ये किस पे प्रभाव डालेगा?
Security, option C right answer हो जाएगा। अगर दो राउटर्स होंगे, दो कनेक्शंस के थ्रू इंटरनेट से जुड़ता है, तो जाहिर सी बात है किसी न किसी एक कनेक्शन को हैक किया जा सकता है। और यहाँ पे अगर सिंगल कनेक्शन होगा तो इसको ज़्यादा सिक्योर बनाया जा सकता है, उसके हैक होने के चांसेस कम हो जाएंगे। तो ऑप्शन सी सिक्योरिटी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सेंसर के माध्यम से इनपुट के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता? निम्नलिखित में से कौन सा एक सेंसर के माध्यम से इनपुट के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता है? तो जितने भी क्वेश्चंस हम अपने CCC practice class या रिवीजन क्लास में डिस्कस करते हैं, सभी 100% जेन्युइन क्वेश्चंस हैं जो कि CCC exam में पूछे जा चुके हैं। इससे आपको पता चलेगा किस तरह के क्वेश्चंस CCC exam में पूछे जाते हैं। प्लस इनमें से बहुत से क्वेश्चंस बार बार CCC exam में रिपीट होते हैं। कई बार ऑप्शन चेंज कर दिए जाते हैं बट राइट आंसर सेम रहता है। और कई बार क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज कर दी जाती है, मीन्स पूछने का तरीका चेंज कर दिया जाता है, क्योंकि किसी भी क्वेश्चन को कई अलग अलग तरह से पूछा जा सकता है। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संकेत। इसके लिए कोई सेंसर नहीं होता है, जबकि मोशन सेंसर होते हैं, हीट सेंसर होते हैं, लाइट सेंसर्स होते हैं। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सिग्नल। अगला क्वेश्चन है, मल्टीमीडिया प्रस्तुतियों से ध्वनि को उत्पादन करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? Which is used to output sound from multimedia presentations. तो मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशंस में मल्टीमीडिया मीन्स यहाँ पे ऑडियो भी हो सकता है, वीडियो भी हो सकता है। तो ऐसी प्रेजेंटेशंस में साउंड के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? एक्सटर्नल स्पीकर्स का इस्तेमाल करते हैं। Means option A right answer होगा बाय स्पीकर, एक्सटर्नल स्पीकर। ये क्वेश्चन भी कई बार CCC exam में देखने को मिला है। अगला क्वेश्चन है, किस मेन्यू में विजार्ड सब मेन्यू होते हैं? तो ये क्वेश्चन लाइनक्स से रिलेटेड है। विजार्ड का जो ऑप्शन होता है वो फाइल मेन्यू में दिया जाता है। अगर आप LibreOffice Writer, Calc, Impress में से किसी को भी इस्तेमाल करते हैं तो आपको विजार्ड का ऑप्शन कहाँ पे मिलेगा? फाइल मेन्यू में। मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, file menu. अगला क्वेश्चन है, इंप्रेस व्यू जो केवल टेक्स्ट, टाइटल और बुलेट प्रदर्शित करता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है CCC exam में, और इससे पहले भी हमने शायद पेपर सिलेक्शन की क्लासेस में इस क्वेश्चन को डिस्कस किया था और प्रैक्टिस क्लास में भी इस टाइप के क्वेश्चन को हम डिस्कस कर चुके हैं। मे बी उसकी लैंग्वेज थोड़ी सी चेंज थी, डिफरेंट थी, बट ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। तो इम्प्रेस व्यू जो केवल टेक्स्ट जिसमें टाइटल या फिर बुलेट्स प्रदर्शित होते हैं, कौन सा व्यू होता है? ये होता है outline view. Means option D right answer होगा, आउटलाइन व्यू।
ज़्यादातर 3D printer prints का इस्तेमाल खाने या पीने के लिए किया जाना चाहिए। तो क्या ये सही है? जो 3D printers होते हैं वो रियल ऑब्जेक्ट बनाते हैं, इनसे डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स भी बनाए जा सकते हैं। आज की डेट में ये काफ़ी प्रचलन में है और इसका कई जगह पे इस्तेमाल किया जा रहा है। मैन्युफैक्चरिंग में भी 3D printing का इस्तेमाल हो रहा है, कई अलग अलग प्रोडक्ट्स को भी बनाया जाता है। तो बट यहाँ पे लिखा गया है ज़्यादातर 3D printer prints का इस्तेमाल खाने या पीने के लिए किया जाना चाहिए, जो कि गलत है। Means option B right answer है, फॉल्स। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें फायरवॉल लागू किया जा सकता है? फायरवॉल क्या एक सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये आपके सिस्टम में आने वाले या फिर आपके सिस्टम से जाने वाले डेटा को प्रॉपर तरीके से मॉनिटर करता है, किसी भी मिलिशियस एक्टिविटी को देखते हुए उस लिंक को या उस डेटा को ब्लॉक करता है। तो क्वेश्चन काफ़ी बेसिक है बट थोड़ा सा इसको घुमा फिर आगे पूछा गया है। राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइएगा आप सब। और रेगुलर आप सभी शाम को 8 बजे हमारी क्लास चलती है, आप इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और सुबह मॉर्निंग में 8 बजे एक हमारी क्लास चलती है, CCC revision class, आप इन दोनों क्लासेस को ज्वाइन करते रहिए। और इन दोनों क्लासेस के अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी हमारी क्लास स्टार्ट होती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, रूटर्स। इसको हम राउटर के नाम से भी जानते हैं, जो इंट्रानेट को इंटरनेट से जोड़ते हैं। पूछा गया था निम्नलिखित में से किसमें फायरवॉल लागू किया जा सकता है। तो इंट्रानेट एक प्राइवेट नेटवर्क होता है, किसी कंपनी के अंदर इस्तेमाल किया जाने वाला नेटवर्क जिसको हम इंट्रानेट के नाम से जानते हैं। और इसी तरह से एक्स्ट्रानेट भी होता है। एक्स्ट्रानेट एक प्राइवेट नेटवर्क होता है जो कि थर्ड पार्टी प्रोवाइड करती है। जैसे बैंक्स होते हैं, इनका एक अपना खुद का प्राइवेट नेटवर्क होता है, सारे बैंक की ब्रांचेस इसी नेटवर्क के माध्यम से जुड़ी होती हैं, ये इंटरनेट नेटवर्क का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ऑप्शन डी रूटर्स जो इंटरनेट को इंटरनेट से जोड़ते हैं। और अगला क्वेश्चन है, P2P भुगतान एक ऑनलाइन तकनीक है जो ग्राहकों को अपने बैंक खाते या क्रेडिट कार्ड से इंटरनेट या मोबाइल फोन के माध्यम से किसी अन्य व्यक्ति के खाते में धनराशि स्थानांतरित करने की अनुमति देता है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है बट थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करके लिखा गया है। CCC exam में ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जिनको थोड़ा सा डिस्क्राइब करके लिखा जाता है ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। बट अगर इस तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में दिखते हैं तो आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं। आपको क्या करना है, इस तरह के क्वेश्चंस को आपको 1 से 2 बार रीड करना है, ऑटोमेटिक आपको समझ में आएगा क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ट्रू। यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता है P2P, इसका फुल फॉर्म होता है पीयर टू पीयर, जहाँ पे एक सिस्टम या फिर एक पर्सन दूसरे पर्सन को डायरेक्ट कोई धनराशि या फिर अमाउंट ट्रांसफर करता है। इसी वजह से यहाँ पे P2P लिखा गया है, पीयर टू पीयर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मोबाइल डिवाइस की आवश्यक विशेषताएं क्या हैं? ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का है, CCC exam में ये क्वेश्चन 2-3 बार रिपीट हुआ है, बट इस क्वेश्चन में एक थोड़ा सा करेक्शन है। मे बी जिसने भी इस क्वेश्चन को लिखा होगा कहीं पे कुछ चीज़ें मिस कर दी। मोबाइल डिवाइस की आवश्यक विशेषताएं क्या हैं, यहाँ पे लिखा गया है। अगर आप इनमें से देखिए, बैटरी पावर्ड, ये भी एक विशेषता होती है। कॉम्पैक्ट इन साइज मीन्स छोटा होना चाहिए, आकार में कॉम्पैक्ट होना चाहिए, ये भी एक विशेषता होती है मोबाइल फ़ोन की। और हल्का होना चाहिए, लाइट वेट होना चाहिए ताकि आसानी से उसे कैरी किया जा सके। एक ऑप्शन यहाँ पे लिखा गया है ऑप्शन सी ब्यूटीफुल, ये ज़रूरी नहीं है। तो देखिए यहाँ पे सारे ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे होना चाहिए था कौन सी विशेषता नहीं है, इस जगह पे क्या होना चाहिए था, कौन सी विशेषता नहीं है या फिर आवश्यक विशेषता नहीं है। यहाँ पे नहीं वर्ड लिखा होना चाहिए था, जबकि ऐसा नहीं है। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा करेक्ट करने की ज़रूरत है। जैसे पूछा गया था उसी तरह से हमने सेम रखा और इसमें बदलाव नहीं किया। मे बी ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हो सकता है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ये आवश्यक विशेषताओं में से नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्रिप्टोग्राफी प्रदान नहीं कर सकते। क्रिप्टोग्राफी हमेशा सिक्योरिटी या गोपनीयता के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि किसी भी मैसेज को एनक्रिप्ट करके दूसरे के पास भेजा जा सके और सिक्योरिटी को बढ़ाया जा सके। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इकाई प्रमाणीकरण, एंटिटी ऑथेंटिकेशन के लिए ये सुविधा प्रदान नहीं करता या फिर इसके लिए क्रिप्टोग्राफी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। डेटा के सेट जो सामग्री, उद्देश्य, प्रारूप, संगठन और एनोटेशन के संबंध में भिन्न होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें क्या कहा जाता है? एक वर्ड है बिग डेटा, उसी से रिलेटेड इस क्वेश्चन को पूछा गया है। तो ऐसे डेटा जिसमें सामग्री, उद्देश्य, प्रारूप, संगठन और एनोटेशन शामिल होते हैं, ऐसे डेटा को क्या कहते हैं? इस तरह के डेटा को बोला जाता है heterogeneous data. Means option C right answer हो जाएगा, हेट्रोजीनियस डेटा। अगला क्वेश्चन है, मान ले कि आप NEFT के माध्यम से एक राशि स्थानांतरित मीन्स ट्रांसफर कर रहे हैं, इस प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा कदम आवश्यक नहीं है? आप नेफ्ट के माध्यम से, नेफ्ट का फुल फॉर्म क्या होता है? National electronic fund transfer. तो अगर आप इसके माध्यम से कोई फंड ट्रांसफर कर रहे हैं तो कौन सा आवश्यक कदम नहीं है? सबसे पहला ऑप्शन है बैंक नेम, ये जरूरी होता है किस बैंक के कार्ड होल्डर को या फिर अकाउंट होल्डर को आप पेमेंट करने जा रहे हैं।
नेम ऑफ बेनिफिशरी मीन्स जिसके अकाउंट में आप पैसे भेजना चाहते हैं उसका नाम। नेक्स्ट है IFSC code, ये भी जरूरी होता है, बट किस लिए आप NEFT transaction कर रहे हैं ये पर्पज बताना जरूरी नहीं है। Means option D right answer हो जाएगा, ये आवश्यक कदम नहीं है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, पर्पज ऑफ the NEFT. अगला क्वेश्चन है, आवर्ती जमा एक विशेष प्रकार का सावधि जमा है जो बैंकों द्वारा दिया जाता है। आवर्ती जमा इसको हम बोलते हैं रिकरिंग डिपॉजिट, जिसमें हर महीने आपके अकाउंट से कुछ पैसे कटते रहते हैं, जमा होते रहते हैं उस अकाउंट में। एक तरह का ये भी एक सेविंग अकाउंट होता है, बट इसमें हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट में आपको पैसे जमा करने होते हैं और इसमें इंटरेस्ट भी ज़्यादा मिलता है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। ऑप्शन ए, बिल्कुल सही स्टेटमेंट लिखा गया, ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंक्डइन वीडियो चैट की अनुमति देता है। ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है CCC exam में। लिंक्डइन एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पे अगर आप कोई जॉब चाहते हैं तो आप अपनी CV upload कर सकते हैं, अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं। और अगर आप किसी कंपनी के ऑनर हैं तो आप अपनी कंपनी में निकलने वाली वैकेंसीज के बारे में यहाँ पे आप अपडेट शेयर कर सकते हैं। ओके, कुछ टाइम पहले यहाँ पे वीडियो चैट का ऑप्शन नहीं दिया गया था, बट अभी इस समय लिंक्डइन ने भी वीडियो चैट का ऑप्शन अवेलेबल करा दिया है, प्रोवाइड कर दिया है। मीन्स यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए ट्रू। और ये क्वेश्चन पिछले कई महीनों से लगातार पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स में फोल्डर फाइल को कॉपी करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में अगर आप किसी फोल्डर या फाइल को कॉपी करना चाहते हैं तो आप किस कमांड का उपयोग करेंगे? बहुत बेसिक क्वेश्चन है, कई बार मैंने बताया होगा इस तरह के क्वेश्चंस। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, सीपी कमांड का इस्तेमाल करते हैं, सीपी, अगर आप किसी फाइल या फोल्डर को कॉपी करना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबल टूल बार में कितने सेक्शन होते हैं? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में टेबल नाम का एक मेन्यू भी होता है जहां से आप टेबल इंसर्ट कर सकते हैं या फिर आप टेबल में कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं तो आप टेबल मेन्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो टेबल टूल बार में कितने सेक्शन होते हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, टोटल 5 सेक्शंस होते हैं। कितने सेक्शंस होते हैं? 5। कौन सी फाइनेंस कंपनी नहीं है? ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ एग्जाम में। तो आप सब हमारे प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखते रहिए। अगर आपने सिलेबस नहीं कंप्लीट किया है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, CCC new syllabus chapter based questions नाम की एक प्लेलिस्ट है जहां से आपको चैप्टर बेस्ड क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो कम से कम आपको इस प्लेलिस्ट को जरूर कंप्लीट करना एग्जाम से पहले। और सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिए हैं, तो आप डायरेक्ट यहां से भी इन प्लेलिस्ट को देख सकते हैं।
तो इनमें से कौन सी फाइनेंस कंपनी नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा option B IRDA। IRDA government body है और इसका फुल फॉर्म होता है इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी, जो कि जितनी भी इंश्योरेंस कंपनियां होती हैं उन सभी के रूल्स बनाती है, उनको मॉनिटर करती है, उनके लिए गाइडलाइंस तैयार करती है, बट ये कोई फाइनेंस कंपनी नहीं है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्लाउड कंप्यूटिंग में संसाधनों की पूलिंग और साझा करने की अवधारणा किससे संबंधित है? तो ये क्वेश्चन क्लाउड कंप्यूटिंग से जुड़ा हुआ है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा virtualization, means option A right answer होगा वर्चुअलाइजेशन। ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है। कंप्यूटर गिनती के द्वारा अनिवार्य रूप से संचालित होता है। ऐसा कौन सा कंप्यूटर है जो गिनती के द्वारा अनिवार्य रूप से संचालित होता है? डिजिटल कंप्यूटर, मींस यहां पे क्या होना चाहिए? डिजिटल। ओके, तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा डिजिटल कंप्यूटर। तो डिजिटल कंप्यूटर में क्या होता है, ये बाइनरी नंबर सिस्टम पे काम करता है, 0 और 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रेऑफिस राइटर में Shift plus F12 शैली बनाने के लिए शॉर्टकट की है। तो क्या हम लिब्रेऑफिस राइटर में अगर कोई स्टाइल क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए Shift plus F12 shortcut की इस्तेमाल कर सकते हैं? जी नहीं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि लिब्रेऑफिस राइटर में शैली क्रिएट करने के लिए या फिर स्टाइल क्रिएट करने के लिए डिफॉल्ट शॉर्टकट की सेट नहीं की गई है। हम Shift plus F12 का इस्तेमाल करते हैं बुलेट्स को इनेबल करने के लिए लिब्रेऑफिस राइटर में, अगर आप बुलेट लगाना चाहते हैं। ओके, तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आज की क्लास में आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए। और अगर आपने अभी तक CCC mega test 2022 हमारे GyanXp mobile app पे नहीं दिया है तो आप इसे जरूर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। और अगर आप हमारा CCC paid course join करना चाहते हैं तो ये भी आप हमारे GyanXp mobile app से ज्वाइन कर सकते हैं। इसका इस समय मिनिमम प्राइस चल रहा है, डिस्काउंट ऑफर चल रहा है, डिस्काउंटेड प्राइस है 349 रुपीज़ में आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको complete syllabus, video lectures, model papers, e book, practice set, ये सारी चीज़ें एक साथ दी जा रही हैं। तो आप में से अगर कोई भी इंटरेस्टेड है तो आप हमारे इस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आराम से आप इस कोर्स के माध्यम से अपनी CCC exam की तैयारी कर सकते हैं घर बैठे। इस बारे में अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं 8174843342। ओके, तो बस आज की इस क्लास में इतना ही। आप सभी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आज की क्लास कैसी लगी, और इससे रिलेटेड अगर कोई सजेशन है तो मोस्ट welcome, please आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर आपका कोई वैल्यूएबल सजेशन होगा तो हम उसको अपनी क्लास में ज़रूर फॉलो करेंगे। और जिन लोगों ने अभी तक हमें इंस्टा भी फॉलो नहीं किया है तो हमारा इंस्टा आईडी है GyanXp, यहाँ पे आप हमें ज़रूर फॉलो कीजिएगा ताकि सभी लेटेस्ट अपडेट आप सभी तक पहुँचते रहें।
और प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp.com पर विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको इसी तरह के मॉडल पेपर, मॉक टेस्ट मिलेंगे। तो जब भी टाइम होता है आप यहाँ से रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। डेली हमारी दो क्लासेस चलती हैं, शाम को 8 बजे 8 PM और 8 AM। इन दोनों क्लासेस को आप रेगुलर ज्वाइन कीजिए, एक भी क्लास मिस नहीं होनी चाहिए अगर आप एक बार में CCC exam qualify करना चाहते हैं। तो आप सभी को मेरी तरफ से ऑल the best. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.